नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 70 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है magnetic field due to current carrying wire, sorry current carrying ring. जैसे कि पिछले लेक्चर में क्या डिस्कस किया था हमने, किसी एक करंट कैरिंग वायर की वजह से कितना Magnetic field होगा वो क्या किया था हमने, फाइंड किया था। तो आज किसकी बारी है, रिंग की बारी है। तो हम क्या करेंगे, एक रिंग लेंगे और उस रिंग में क्या फ्लो कर रही होगी, करंट फ्लो कर रही होगी, और ऑब्वियसली बात है कैसी करंट होगी, स्टेडी करंट होगी। और उस रिंग या फिर उस रिंग के कारण जिसमें करंट फ्लो कर रही है उसके कारण उसके एक्सेस पर किसी पॉइंट पर हम Magnetic field निकालेंगे और उसके सेंटर में भी क्या करेंगे, हम Magnetic field निकालेंगे। I hope जो आज का हमारा एम होने वाला है वो क्या है आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो फटाफट क्या करते हैं, शुरू करते हैं। तो रोज की तरह क्या करो, कॉपी पेन निकालो और हेडिंग डालो क्या, magnetic field due to current carrying ring. Okay, तो सबसे पहले क्या बनाना है, डायग्राम बनाओ इस तरीके से। अज्यूम कर लो कि मेरे पास क्या है, एक रिंग है और जिस रिंग में I current क्या कर रही है, फ्लो कर रही है। ठीक है, तो इस तरीके से यूं बनाओ। Let us consider कि we have a ring and this is the centre of our ring and the radius of this ring is r and I current is flowing on it. इसमें कितनी करंट फ्लो कर रही है, I current flow कर रही है। तो इस टाइप की सिचुएशन है मेरे पास, अगर मैं दिखाना चाहूँ आपको तो ये क्या है, एक रिंग है हमारे पास। तो ये रिंग मैंने कैसे रखी हुई है, ऐसे रखी हुई है और इसमें इस तरीके से क्या कर रही है, करंट फ्लो कर रही है और इसकी रेडियस कितनी है, आर है। ओके, अगर इसका रेडियस are है तो इसके एक्सेस में, इसके ये क्या होगा, एक्सेस हुई ना, इसके सेंटर से जो पास होने वाला जो एक्सेस है उसे हम क्या बोलते हैं, एक्सेस ऑफ रिंग बोलते हैं। ठीक है, okay, this is axis of ring. Assume कर लो this axis is along Z axis. किसके अलोंग है ये, जेड एक्सेस के अलोंग है। ठीक है, तो अगर जेड एक्सेस है तो देखो एक्स एक्सेस हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, वाई एक्सेस हो जाएगा, उसे मैं नहीं बना रहा। ओके, नाउ यहां पर कोई एक पॉइंट है, let us say here we have a point P and the coordinate of this point P is 0, 0, Z. क्या है इसका कोऑर्डिनेट, क्या है, 0, 0, z है। कहने का मतलब क्या हुआ कि इस पॉइंट P से लेकर इसके सेंटर तक जो डिस्टेंस है वो कितनी है, z है। यानी जो ये डिस्टेंस है यहां से लेकर यहां तक ये कितना है मेरे पास, z है। और इस P point पर क्या करना है मेरे को, इस करंट के कारण Magnetic field फाइंड करना है। तो what we have to find, we have to find, we have to find magnetic field, क्या लिखा मैंने, we have to find magnetic, magnetic field at point P, at point P, यानी P point का कहने का मतलब कहां पर है मेरे पास, 0, 0, Z पर मुझे क्या करना है, Magnetic field फाइंड करना है। तो क्या करेंगे, हमारा एक्सपीरियंस हमको बोलता है, सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक छोटे से लाइन एलिमेंट के कारण Magnetic field निकालेंगे और पूरे रिंग के कारण Magnetic field निकालने के लिए उसे क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। ऐसा करेंगे नहीं करेंगे? आंसर है हाँ जी करेंगे। तो अज्यूम कर लो कि मेरे पास ये क्या है, एक इस तरह से रिंग है। अब ध्यान से सुनना, ये क्या है मेरे पास रिंग है। तो इस रिंग में लाइन एलिमेंट के कहने का क्या मतलब हुआ कि इस रिंग का कोई एक छोटा सा पार्ट, ठीक है, यानी एक बहुत इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल पार्ट लेंगे किसका हम, इस रिंग का, यानी छोटा सा पार्ट, ये यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है, यहाँ पर भी होता है, यहाँ कहीं पर भी ले सकते हैं। ओके, तो अज्यूम कर लो कि कहाँ पर ले लिया हमने, कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक छोटा सा पार्ट ले लिया हमने इस रिंग का, एंड दैट इज डी एल, ये अज्यूम कर लिया हमने, ठीक है, इस तरीके से। तो this is my D L, ये क्या है मेरा डी एल है, यहां से लेकर यहां तक, तो कितना है मेरे पास डी एल है। ये डी एल क्या है मेरे पास यहां पर लाइन एलिमेंट है। जो डी एल वेक्टर है वो क्या है मेरा line element, element in ring, ring का क्या है एक छोटा सा लाइन एलिमेंट है। सबसे पहले क्या करेंगे, इस लाइन एलिमेंट डीएल के कारण इस पॉइंट पी पर क्या करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करेंगे। तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए, इस लाइन एलिमेंट से लेकर इस पी पॉइंट तक का सेपरेशन वेक्टर चाहिए। तो सेपरेशन वेक्टर क्या हो जाएगा, इसको इससे मिला दो, वो क्या हो जाएगा हमारा सेपरेशन वेक्टर हो जाएगा। उसके लिए मुझे थोड़ा बहुत पेट्री का यूज करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर डायग्राम क्या बनना चाहिए हमारा, एक्यूरेट बनना चाहिए, तभी यहाँ पर समझने हमको क्या आएगा, मजा आएगा। ओके, तो देखो, तो इस तरीके से हमने क्या बना दिया, this is our curly R, ये क्या बना हमारा कर्ली आर बना, एंड वेक्टर किस डायरेक्शन होगा, इस डायरेक्शन। तो this is my position vector, sorry इसको क्या बोलेंगे हम, that is our separation vector curly R. तो जो मेरा कर्ली आर है तो दैट इज सेपरेशन वेक्टर, ये क्या है मेरा separation vector, vector between, between DL and point P, DL and point P, point P और डीएल के बीच का सेपरेशन वेक्टर है वो कितना है मेरे पास आर है। अब यहां से लेकर यहां तक, ये जो मेरे पास, ये मेरे पास क्या सेंटर है, और सेंटर से लेकर यहां तक अगर सेपरेशन हो जाएगा, यहाँ पे डिस्टेंस हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी मेरे पास आर हो जाएगी। ठीक है, इसको ये बोल सकते हैं पोजीशन वेक्टर। अगर मैं यहाँ पर कोऑर्डिनेट सिस्टम का ओरिजिन ये है तो जो आर वेक्टर होगा वो क्या होगा एक्चुअल में, position vector of D L vector होगा। ठीक है, हम बोलते हैं जो मेरे पास लाइन एलिमेंट है उसका पोजीशन वेक्टर मेरे पास क्या है अभी यहाँ पर आर है। ठीक है, ऐसा ही बोल सकते हैं। एक्चुअल में आर है क्या वैसे, अगर आर बोले तो R is radius of circle, जो आर है मेरे पास वो क्या है, रेडियस ऑफ रिंग है, R is our radius of ring है। ठीक है, समझ में आई बात? ओके ना अगर मैं फाइंड करना चाहूं क्या आप इस पॉइंट पर, इस पर्टिकुलर पॉइंट पी पर magnetic field due to DL, अगर मैं क्या now, now magnetic field, magnetic field at point P, point P due to DL, इस छोटे से लाइन एलिमेंट डीएल के कारण इस पॉइंट पी पर कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा वो हमें निकालना है। उससे पहले यहां पर कितनी करंट फ्लो कर रही होगी, देखो पूरे में क्या है, करंट क्या है, कांस्टेंट है, तो इसका मतलब जो डीएल से पास करने वाली करंट होगी वो भी कितनी होगी मेरे पास, आई होगी। तो यहां से मेरे पास from our Biot Savart law हमने डिस्कस किया था कि जो dB इक्वल टू हो जाएगा this, uh, magnetic field at this point P due to this small line element dl, that will be equal to dB is equal to क्या हो जाएगा, म्यू जीरो आई अपॉन कितना आएगा, फोर पाई आएगा, और फिर इंटू कितना आ जाएगा यहाँ पर, this is dl cross कितना आ जाएगा आर प्राइम, और डिवाइड कितना आ जाएगा आर स्क्वायर। ऐसा आएगा नहीं आएगा? आंसर है हाँ जी आएगा। नाउ ये क्या है मेरे पास, R square is the magnitude of, sorry this R is the magnitude of this separation vector curly R, and this R cap is the position vector in the direction of dl. जो आर कैप है वो क्या है मेरे पास, position vector of, position vector, जो आर कैप है मेरा ये क्या है मेरे पास, position vector, this is position vector in the direction of, in the direction of curly R, curly R vector के डायरेक्शन में, सॉरी यूनिट वेक्टर क्या है ये, यूनिट वेक्टर, ध्यान कहां गया यार मेरा, यूनिट वेक्टर क्या है, unit vector in the direction of curly R. Okay, now अब एक चीज इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान देनी है कि this R cap is perpendicular to the DL vector. देखो कैसे, कहां की रिंग मेरी, ये रिंग रही। देखो अगर मैं ये बोलूं कि दिस इज माई पॉइंट, यहां पर मुझे निकालना है, और ये मेरे पास क्या है, आर, कर्ली आर है, ये मेरा क्या है, कर्ली आर है। अब देखो कर्ली आर चाहे ये हो, ये हो, ये हो, कुछ भी हो, ये इसमें क्या रहेगा, डीएल के साथ हमेशा क्या रहेगा, परपेंडिकुलर रहेगा ना। ध्यान देख रहे हो आप, डीएल कहाँ को, कहाँ की ओर है, इधर की ओर है। अगर मैं थोड़ा बहुत दिखाना चाहूँ आपको, ये देखो एक मेरे पास वायर और है, दिस इज माई डीएल। ओके, ज्यादा लंबा हो गया, पेन से दिखाते हैं। ये देखो ये क्या है, मेरा डीएल है, किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में है या नहीं है, यहाँ पर अटकाऊं, ये देखो ये मेरा डीएल है, और कर्ली आर कहाँ की ओर है, इधर की ओर है, है या नहीं है, ठीक है। तो कर्ली आर कहाँ की ओर है, मेरी नाक की ओर है, यानी ऐसे है, this is curly R. Okay, अब देखो ये डीएल के साथ हमेशा कैसे होगा, ये परपेंडिकुलर होगा, चाहे इसको ऐसे ले लो, ऐसे ले लो, ऐसे ले लो, हमेशा क्या होगा इसके साथ परपेंडिकुलर होगा। यानी डीएल और आर कैप के बीच का एंगल कितना है, 90 है। तो यहां पर हम लिख के चलेंगे, since, since this DL vector is perpendicular to the R cap, और इसको ये भी लिख सकता हूं कि DL vector is perpendicular to the curly R. Okay, ठीक है, दोनों चीज क्या हुई, सेम हुई। अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये हमारा जो फॉर्मूला है ये क्या बन जाएगा, यानी ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, this is dB is equal to mu zero I upon कितना आ जाएगा, फोर पाई, ये आ गया मेरे पास कितना, डी एल इंटू, यानी इसका मैग्नीट्यूड, और फिर इंटू कितना आ जाएगा ये आर कैप का मैग्नीट्यूड, और इंटू कितना आ जाएगा, दोनों को एंगल कितना है साइन 90, और डिवाइड में कितना आ जाएगा कर्ली आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या आएगा, सम यूनिट वेक्टर कितना आएगा, एन कैप आएगा, which is perpendicular to the, यानी which is in the direction of, अगर मैं यहाँ वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहूँ, यहाँ वेक्टर आएगा, सॉरी, ठीक है, तो यहाँ वेक्टर है तो यहाँ कितना आएगा, एन कैप आएगा, and this N cap will in the direction of B, जिस डायरेक्शन में Magnetic field होगा उस डायरेक्शन में क्या आ जाएगा हमारा, एन कैप आ जाएगा। ओके, अगर सर मैग्नीट्यूड की बात करता हूं तो मैग्नीट्यूड कितना आ जाएगा इसका, तो in magnitude, in magnitude इन मैग्नीट्यूड जो मेरे पास dB होगा वो कितना हो जाएगा, dB will be equal to this is mu zero I, या फिर हाँ क्या आ जाएगा, देखो म्यू जीरो आई अपॉन कितना आएगा 4 पाई। देखो dl का मैग्नीट्यूड dl ही हो जाएगा, इसका, अ, मैग्नीट्यूड r cap का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा 1, because it is unit vector and sine 91, तो dl अपॉन कितना आ जाएगा आर स्क्वायर, ऐसा कुछ आया। और मैग्नीट्यूड की बात तो ऐसा हो जाएगा, और इस एन कैप का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा। तो magnitude of, um, our magnetic field at this point, at this point P is given by this relation, and most importantly it is perpendicular to the dl and r cap, because, uh, देखो तो ऐसे समझो, ये क्या है मेरे पास dl cross r cap है, यानी जो Magnetic field निकल के आएगा ना वो क्या निकल के आएगा, इस dl और r vector दोनों के क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, अगर मैं थोड़ा बहुत आपको समझाना चाहूँ, देखो कि ये मेरे पास क्या है dl vector, अज्यूम कर लो कि this is my dl vector, okay, and this one is my r cap vector, थोड़ी देर के लिए अज्यूम करो, ठीक है, this one is my r vector, ठीक है, या फिर आर कैप बोल दो इसको, दोनों सेम बात हुई, दिस इज आर कैप। इन दोनों क्या है, कर्ल निकालना, सॉरी क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है, and the cross product will be perpendicular to the dl vector and r cap vector. हमेशा याद रखना जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है ना वो दोनों वेक्टर क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। ये पढ़ा है ना हमने, जो जो एन कैप होगा वो क्या होगा, इस डीएल वेक्टर और इस आर वेक्टर दोनों ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। ये बात समझ में नहीं आ रही है, आई होप ये बात आपको समझ में आ रही होगी। यानी जो मैग-, यानी जो Magnetic field B निकल के आया वो क्या होगा, डीएल और आर कैप दोनों के क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, ये सोचने वाली बात है और समझने वाली बात है। ठीक है, तो एंड सिंस डीएल या फिर उस dB vector is perpendicular to the both, both किसके, R vector, both R vector and dl vector, दोनों में क्या होगा, ये परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, अगर दोनों के परपेंडिकुलर होगा तो यहां पर जो डीबी निकल के आएगा due to this line element, वो कहां की ओर निकल के आएगा, इस आर कैप के परपेंडिकुलर, सॉरी सॉरी इस आर वेक्टर के परपेंडिकुलर, यानी कहां की ओर, इधर की ओर। तो this will be something like this, ये ऐसे होगा, दिस इज माई डीबी। ठीक है, ये समझ में आ रही बात आपको, ये मेरा डीबी होगा यूं करके, ये जो वेक्टर निकल के आया ना, ये कौन सा वेक्टर है, डी बी वेक्टर है, और ये क्या है, perpendicular to the curly R है, this thing is perpendicular to curly R. अब देखो ये कर्ली आर के परपेंडिकुलर है ना, अगर इसको मैं यहां से उठाकर यहां पर लाऊंगा तो अपने आप ही डीएल के परपेंडिकुलर हो जाएगा। चाहे मैं कोई भी लाइन खींचूं यूं करके, वो हमेशा डीएल के तो परपेंडिकुलर ही होगी। देखो ये ऐसे था, ये मेरे पास ऐसे है, ये ऐसे था, यहां पर इसको यहां से लाया मैं, यहां पर रखा है ना परपेंडिकुलर डीएल के, because DL is in this direction, तो डीएल के परपेंडिकुलर हो गया अपने आप, डीएल के तो परपेंडिकुलर है ही है, और साथ ही साथ इसने डी सॉरी कर्ली आर के भी क्या होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, जो कि हमको यहां पर देखने को मिल रहा है। ओके, अब देखो, अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, इस जो बातें मैं कर रहा हूं उसको ध्यान सुनना है, और इसको मिटा दूं मैं क्योंकि अभी यहाँ कुछ बनाना है मेरे को, इसलिए मिटा रहा हूं।
ओके, अब देखो अब होगा क्या, ये तो एक छोटा सा लाइन एलिमेंट है। उस तरीके से मैं यहाँ पर लाइन एलिमेंट ड्रॉ करूंगा तो यहाँ पर जो Magnetic field निकल के ऐसे निकल के आएगा, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर। अगर मैं ऐसे ही एक लाइन एलिमेंट कहाँ अज्यूम करूं, इस पार्ट पर अज्यूम करूं, कहां पर, यहां कहीं पर, तो यहां पर क्या हो जाएगा देखो, तो यहां पर जो Magnetic field निकल के आएगा वो कैसे निकल के आएगा, अगर मैं यहां से कर्ली आर खींचूंगा, अगर मैं डीएल कहां पर अज्यूम करूं, यहां पर अज्यूम करूं कुछ इस तरीके से, या यहां अज्यूम कर दूं ऐसे, this is my DL in this point, और मैं यहां से क्या खींचूं, कर्ली आर खींचूं, तो this will be like this, it will be like something like this, ठीक है, ऐसा कुछ होगा, तो ऐसा कुछ होगा। और यहाँ पर जो Magnetic field निकल के आएगा वो कैसे निकल के आएगा, इसके परपेंडिकुलर होगा। तो अगर मैं बनाऊं कहाँ की बैटरी, देखो तो यहाँ पर कुछ ऐसे बन जाएगा ये, ठीक है। तो this will be magnetic field in this direction, okay, and both will be the same because the जितना आर ये है उतना ही आर ये है, तो दोनों क्या होंगे, ये सेम होंगे। तो ये क्या होगा, यहाँ पर डीबी हो जाएगा। अब देखो अब होगा क्या, अगर मैं इसको ऐसे घुमाऊं, अगर चारों ओर घुमाऊं इसको, डीएल फिर यहाँ पर लो, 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 फिर यहाँ पर, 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 तो जो डीबी है वो यहाँ पर क्या बनाएगा, एक कोन बनाएगा, नहीं बनाएगा? आंसर है हाँ जी बनाएगा। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, इस तरीके से एक कोन मेरे को बनता हुआ दिखेगा, ठीक है, एक इस तरीके से जो आइसक्रीम का होता है ना कोन, वैसा मेरे को कुछ यहाँ पर बनता हुआ दिखेगा। दिखेगा नहीं दिखेगा? आंसर है हाँ जी दिखेगा। ओके ना क्वेश्चन ये आता है कि अब देखो एक चीज और, कुछ, कुछ अजम्पशन लें, अज्यूम करो कि ये जो एंगल है ये एंगल कितना है, थीटा है, कि this radius is making theta angle with this curly R, जो पो-, अ, सेपरेशन वेक्टर है उसके साथ कितना एंगल बना रही है, जो रेडियस है वो थीटा एंगल बना रही है। तो थीटा क्या है यहाँ पर, let, let theta be the, theta be the angle between, angle between R vector and curly R vector, ठीक है, कर्ली आर वेक्टर और इस रेडियस वेक्टर के बीच का एंगल कितना है, अज्यूम कर लिया थीटा है। अब देखो if this angle is theta, अगर ये एंगल कितना है, थीटा है, इसका मतलब यहां पर, कहां पर, हम्म, ये जो एंगल बना कौन सा वाला, ये वाला, दिस इज ऑल्सो थीटा, ये भी कितना होगा, थीटा होगा। अब ये गौर करने वाली बात है, यहां पर क्या आती है हमारी क्लास टेंथ की थ्योरम लगती है। देखो कैसे, क्लास टेंथ में एक चीज पढ़ी थी हमने कि अगर मेरे पास कोई दो लाइन है, एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, दोनों के बीच का एंगल कितना है, थीटा है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, यहां से एक परपेंडिकुलर इस लाइन में ड्रॉ कर रहे हैं, ऐसे ड्रॉ कर दिया मैंने, और यहां से एक परपेंडिकुलर सेम पॉइंट से इस लाइन पे यूं करके ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। This is perpendicular in this line and this is perpendicular in this line. अब जिन दो पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर ये दो परपेंडिकुलर दूसरे को कट करेंगे, this angle is also 90, sorry this angle is also theta, ये एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। अगर मेरे पास दो लाइनें हैं, दोनों एक दूसरे को कितने एंगल पर काट रही हैं, थीटा एंगल पर काट रही हैं, और मैंने एक परपेंडिकुलर इस लाइन पे खींचा और एक परपेंडिकुलर इस लाइन पे खींचा, और ये दोनों जिस पॉइंट पर एक दूसरे को कट करेंगे तो जिस एंगल पर कट करेंगे that angle also be theta, वो एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। तो सेम थ्योरी यहां पर लगी। देखो ये जो मेरे पास कौन है, ये जेड है, ये इस पर 90 डिग्री एंगल बना रहा है, बना रहा है, नहीं बना रहा है, आंसर आज ये बना रहा है। और ये जो मेरे पास क्या है, आर है, आर पर डीएल क्या है, डीबी क्या है, परपेंडिकुलर है यूँ करके, है या नहीं है, ठीक। अब देखो, अब इस आर के बीच और इस, सॉरी हाँ, इस कैपिटल आर के बीच और इस करली आर के बीच का एंगल कितना है, थीटा है। अब इस जेड ने क्या किया, इसको परपेंडिकुलर काटा, यहाँ पर इसको परपेंडिकुलर खींचा हमने, और यहाँ से क्या आया, ये इस आर, आ, करली आर परपेंडिकुलर आया, तो ये एंगल अपने आप क्या हो गया, थीटा हो गया, ठीक है, समझ में आई बात, ओके। तो ये आसान सी चीज थी। अब जैसे ही ये एंगल मेरे को पता चल गया कि दैट एंगल इज थीटा, तब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, इस डीबी को मैं दो कंपोनेंट में तोड़ सकता हूँ। One component will be in this direction which is perpendicular to the, uh, Z axis and other component will be in the direction of Z. दूसरा कंपोनेंट क्या होगा, जेड डायरेक्शन में होगा। अब इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा that will be equal to dB sine theta because it perpendicular component, and that component will be, ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा मेरा, this is dB cos theta. कितना हो जाएगा ये, डीबी कॉस थीटा हो जाएगा। सिमिलरली अगर मैं इसको तोड़ूं तो ये this angle is also theta, ये एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। अगर मैं इसको तोड़ूँगा, इस डीबी को तोड़ूँगा तो यहाँ पर क्या आएगा, एक इधर को आ जाएगा एक component that is dB sine theta, और एक इसका क्या आ जाएगा, जो in the direction of Z, Z cap, तो that will be again dB cos theta. तो अगेन क्या होगा, देखो अगर मैं यहाँ पर और भी मेरे पास डीबी होते, एक पीछे को एक आगे को, क्योंकि कोन बन रहा है ना वहाँ पर, कोन बन रहा है, तो यहाँ पर क्या होता, जो डीबी साइन थीटा एक आगे को आता, एक पीछे को आता, यानी जो डीबी साइन थीटा है वो एक दूसरे को क्या कर दे रहे हैं, कैंसिल कर दे रहे हैं, और जो डीबी कॉस थीटा है वो क्या हो जा रहे हैं, ऐड हो जा रहे हैं। तो डीबी साइन थीटा यहां बोल सकते हैं the component perpendicular to the Z axis are going to cancel each other. तो यहां पर ऐसे लिखेंगे, since from figure, from figure we can see that, we can see that component of dp, component, component of dB vector perpendicular to the z axis are cancel out, are cancel out, cancel out, and only, and only one component, only one component remain, remain which is along z axis, which is along z axis, जो किस डायरेक्शन में है, z axis की डायरेक्शन में है। एंड that is, that is जो मेरे पास बच के आया, जो मेरे पास अब जो Magnetic field बच के आया, नया magnetic field dB which is only in z cap direction and which is function of z, that will be equal to क्या हो जाएगा मेरे पास, D B cos theta. कितना निकल के आएगा? Only D B cos theta निकल के आएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई आपको। Now the value of D B, the both the D B are different. This is D B which is only in the direction of Z cap. ये जो यहाँ पर मेरे पास ब्रैकेट में जेड दिखा रहा है, ये किस, किसके लिए है कि ये वाला डीबी जो बचा हुआ डीबी है, ये तो कैंसिल हो गए, डीबी का ये वाला कंपोनेंट तो कैंसिल हो गए, तो जो कंपोनेंट बचा है यानी component of dB in Z direction, यहाँ पे इसको थोड़ा ऐसे लिख दो, component of dB in Z direction, तो dB Z is equal to कितना हो जाएगा, डीबी कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। अब मेरे पास डीबी का मैग्नीट्यूड कितना है, इतना है, तो उसको उठाकर यहाँ से कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो, तो मेरे पास देखो क्या निकल के आया, इसे मिटाऊं मैं, देखिए यहां से मेरे पास जो डीबी जेड निकल के आया, dB Z is equal to dB की वैल्यू कितनी है, यहां से पुट कर दो, that is mu zero I upon कितना आया, फोर पाई आया, एंड फिर कितना आ गया, दिस इज डी एल, और अपॉन कितना आ गया, करली आर स्क्वायर आ गया, और फिर यहां से कितना आया मेरे पास, कॉस थीटा आया। क्या किया मैंने, सिंपल जो मेरे पास डीबी है उसकी जगह ये पुट कर दिया और बाकी का कॉस थीटा यहां पर ऐसे लिख दिया। अब देखो, अब यहां पर मेरे को तीन वेरिएबल दिख रहे हैं, एक आर है ये भी वेरी हो सकता है, एक थीटा है ये भी वेरी हो सकता है, और एक डीएल है ये भी वेरी हो सकता है। अब मुझे क्या करना है, सिर्फ एक कंपोनेंट यहाँ पर होना चाहिए, थीटा होना चाहिए या आर होना चाहिए या फिर डीएल होना चाहिए, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो यहाँ पर मुझे करना पड़ेगा। तो इसे कुछ इक्वेशन नंबर क्या बोल दो, वन बोल दो। इसे क्या बोल दिया हमने, इक्वेशन नंबर वन बोल दिया। सबसे पहले इस आर को सुलटा दे। देखो आर को कैसे सुलटा सकते हैं हम, यहां मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, देखो एक ट्रायंगल है मेरे पास, एक राइट एंगल ट्रायंगल है इस तरीके से, दिख रहा है नहीं दिख रहा आपको, आई होप आपको दिख रहा होगा, ओके। ये मेरे पास क्या है, जेड है ये वाला, और ये मेरे पास क्या है, आर है, कौन सा वाला, ये वाला, और ये मेरे पास क्या है यहाँ पर 90 डिग्री है, और ये क्या है मेरा थीटा है, और ये क्या है मेरा करली आर है, और इस आर को बाहर बना दूं तो ये कितना है, आर है, ठीक है। तो ये क्या है मेरा एक राइट एंगल ट्रायंगल है। तो इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये जो चीज है ये क्या है, हाइपोटेनस है, ये क्या है, बेस है, और ये क्या है, परपेंडिकुलर है। तो यहां से मैं क्या लिख सकता हूं, R square is equal to, यहां से लिख सकता हूं मैं क्या, जेड स्क्वायर प्लस कर, सॉरी आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर इक्वल टू कर सकता हूं Z square plus R square. तो मैं यहां से देख पा रहा हूं, मैं आर को क्या लिख सकता हूं, जेड और आर के टर्म में लिख सकता हूं। And for a particular point Z is constant and R is constant, तो आर तो क्या है मेरे पास, आर स्क्वायर तो क्या है मेरे पास एज ए कांस्टेंट है, तो इसको तो मैं झंझट ही खत्म हो गया, ओके। अब बता दें किसी कॉस थीटा की, तो कॉस थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा देखो, तो एंड यहां से अगर मैं क्या निकालूं, कॉस थीटा निकालूं, तो कॉस थीटा इक्वल टू कितना होता है, एल ए यानी आधार बट्टे कर्ण होता है। आधार क्या है मेरे पास यहाँ पर, आर है, और कर्ण कितना है मेरे पास, again curly R, curly R है, और करली आर इक्वल टू कितना है मेरे पास, देखो करली आर इक्वल टू है इसका रूट, तो कितना आ जाएगा ये under root of this is Z square और प्लस कितना आ जाएगा ये आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो this is my curly, uh, cos theta. Cos theta equal to कितना निकल के आ गया, इतना निकल के आ गया। अभी वैल्यू उठा कहां पुट कर दो, इधर पुट कर दो, तो यहां से मेरे पास D B Z is equal to कितना आ गया ये, ये म्यू जीरो आई अपॉन कितना आया, फोर पाई आया, एंड वन ओवर आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, ये है मेरे पास, that is sorry R square की वैल्यू कितनी है, this is one upon Z square, फिर प्लस कितना हो गया ये आर स्क्वायर हो गया, फिर इनटू कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है, ये है मेरे पास कितनी है देखो R upon under root of that is, uh, Z square, फिर प्लस कितना आ गया ये आर स्क्वायर और इनटू कितना आ गया डी एल आ गया। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। अब देखो आगे बढ़ो, ये नोट, नोट हो गया था ना, ये हो गया होगा राइट, आई होप सो। देखो अब देखो यहाँ से इन दोनों को एक साथ लिख सकता हूँ मैं, तो डी बी इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ से मेरे पास, जो D B Z is equal to ये आया मेरे पास कितना, म्यू जीरो आई अपॉन कितना आया, फोर पाई आया, mu zero I upon four pi, and ये आर अपॉन कितना आ गया ये, this is Z square plus R square की whole power three by two, Z square plus R square की होल पावर कितना आ गया ये थ्री बाई टू आ गया, और इंटू कितना आ गया ये डी एल आ गया। ओके, ये तो क्या निकला इस छोटे से लाइन एलिमेंट के कारण इस पॉइंट पी पर Magnetic field निकला। ओके, अब मुझे क्या निकालना है इस पूरे वायर के कारण, तो क्या कर दोगे इंटीग्रेशन, इंटीग्रेट या फिर magnetic field due to whole, uh, ring. Now magnetic field, magnetic field at P due to whole ring, जो पूरी रिंग है उसके कारण कितना Magnetic field, क्या करोगे इंटीग्रेशन, तो दैट इज कितना आ जाएगा ये डी बी जेड आ जाएगा, and this is equal to mu zero I और अपॉन कितना आ गया फोर पाई आ गया, एंड ये इंटीग्रेशन के अंदर होगा, एंड दिस इज आर और अपॉन क्या, क्या हो जाएगा, this is Z square plus R square की होल पावर कितना आया थ्री बाई टू आया, और इंटू कितना आया डी एल आया। इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बी जेड हो जाएगा। अब बी जेड लिखना अच्छा नहीं लगा, खाली बी लिख दो, तो बी क्या है मेरे पास magnetic field due to ring, तो बी इक्वल टू आ गया मेरे पास कितना, this is mu zero I R और अपॉन ये सब कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, तो that is Z square plus R square की होल पावर कितना आया three by two, and this is integration कितना हो गया ये डी एल हो गया। तो यहाँ से मेरे पास बी इक्वल टू कितना आ गया mu zero I R and upon that is Z square फिर प्लस आर स्क्वायर की whole power three by two and into, अब इंटीग्रेशन ऑफ डी एल, तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एल का मतलब सारे डी एल को जोड़ दो, सारे डी एल को जोड़ोगे तो क्या, क्या आ जाएगा मेरे पास टोटल पाथ लेंथ आ जाएगी। तो टोटल पाथ लेंथ कितनी होगी, तो that is equal to, that is equal to total path length. अब यहाँ वेक्टर नहीं है, ध्यान सुनना बात को, दैट इज सिंपल डिस्टेंस। अगर यहाँ वेक्टर होता ना तो ये गड़बड़ हो जाती, समझ रहे हो आप बात को।
वेक्टर होता तो क्या, क्या, क्या कंसिडर करते हैं इसको हम, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, तो नेट डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाता है, लेकिन this is not a vector, this is simple displacement यानी डिस्टेंस, ठीक है, display, sorry not displacement, that is simple path length. तो टोटल पाथ लेंथ कितनी हो जाएगी इसकी, that is equal to the circumference of circle and, uh, which will be equal to 2 pi r, जो किसका हो जाएगा मेरे पास 2 पाई आर के बराबर हो जाएगा। ओके, ये 4 पाई कहाँ कैंसिल हो गया यार, तो यहाँ कितना है 4 पाई आया, 4 पाई, ठीक है। देखो इस पाई से ये पाई कैंसिल हो गया, इस 2 से ये दो बार कैंसिल हो गया, तो यहाँ magnetic field B equal to कितना आया, mu zero I R square हो गया और अपॉन कितना आ गया, दिस इज 2 और इंटू कितना आ गया ये Z square plus R square की होल पावर कितना आ गया थ्री बाई टू आ गया, ठीक है। इससे और अच्छा लिख लो तो बी इक्वल टू आ जाएगा मेरे पास कितना, म्यू जीरो आई और अपॉन कितना आया 2 आया, इंटू कितना आ जाएगा ये आर स्क्वायर और अपॉन आ गया मेरे पास कितना जेड स्क्वायर, फिर प्लस आर स्क्वायर की होल पावर कितना आया है थ्री बाई टू आ गया। तो this is our magnetic field due to a ring at any point Z which is in the axis of that ring. इसके एक्सेस पर किसी पॉइंट जेड पर, यहाँ बोलते हैं zero comma zero comma Z पर जो Magnetic field निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा, इतना निकल के आएगा। अब डायरेक्शन कैसे फाइंड करेंगे, we will find direction with the help of our right hand rule. किससे फाइंड करेंगे, राइट हैंड रूल से क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। अगर मैं इसकी बात करूं तो यहां पर निकालना है कहीं तो ऐसे जा रहा है, तो कहां की ओर होगा, जेड का डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में होगा, जेड का डायरेक्शन में होगा, ठीक है। समझ में आई बात, ओके। ना इसको क्या बोल दो, सम क्वेश्चन नंबर 2 बोल दो, ओके। ना अब यहां पर एक केस फर्स्ट लो, तो केस फर्स्ट क्या हो जाएगा, देखो case first, case first is the magnetic field at the centre of ring. इन डालो क्या, Magnetic field बी वेक्टर या फिर खाली बी लिखो, at centre of ring, centre of ring, ring के सेंटर पे जो Magnetic field होगा वो कितना होगा। देखो जब भी हम सेंटर की बात करेंगे तो एट सेंटर जेड इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर मैं कहां बात करूं, एट सेंटर की बात करूं तो यहां पर जो जेड इक्वल टू कितना हो जाएगा मेरा, जीरो हो जाएगा। तो एक काम करो, इस इक्वेशन में क्या पुट कर दो, जेड की जगह जीरो पुट कर दो, तो यहां से मेरे पास बी इक्वल टू कितना निकल के आ गया, that is mu zero I upon two into this is R square और अपॉन जेड की जगह जीरो पुट किया, ये क्या है आर स्क्वायर के होल पावर थ्री बाई टू, तो टू से टू कैंसिल, तो आर क्यूब बचा नीचे, नीचे कितना बच जाएगा मेरा आर क्यूब बच जाएगा, और इस आर स्क्वायर से एक आर सिर्फ यहाँ कितना बचेगा, एक आर बचेगा, तो बी इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास यहाँ पर म्यू जीरो आई और अपॉन कितना आया टू ट्वाइस ऑफ आर आ गया। This is very very important formula कि this is formula for the magnetic field at the centre of ring. Ring के सेंटर पर कितना Magnetic field होगा उसको हम किसके बराबर होता है मेरे पास, इसके बराबर होता है। और ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है and you have to remember it. और ये भी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्या है, एक जनरल फॉर्म है, ठीक है। इसमें चार स्टार बना दो और इसमें तीन स्टार बना दो, इतना इंपॉर्टेंट है दो के दो। ये ड्राइव करने को आता है, ये कभी-कभी सीधे पूछा जाता है और कभी-कभी ये भी ड्राइव करने को आता है कि इस चीज को ड्राइव करो। ओके, समझ में आई बात। तो इसको ऐसे भी ड्राइव कर सकते हो, ठीक है, और जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा था वैसे भी ड्राइव कर सकते हो इसको, इस पर्टिकुलर चीज को। लेकिन इसके लिए तो क्या है, मेथड यही होने वाली है। ओके, सिंपल है बात।
यानी ये जो चीज है ना, इसका क्या है, एक स्पेशल केस है, ये क्या है, मोर जनरल केस है। तो इसे कैसे ड्राइव करते हैं वो हमने सीख लिया। तो अगर ये ड्राइव करना आ गया तो ये केस तो क्या है उसका एक, अ, पर्टिकुलर केस है, दैट इज केस फर्स्ट। की जरा बात, ओके। नाउ यहीं पर केस सेकंड लिखो, कुछ मिटाऊं मैं, केस सेकंड लिखो यूं करके कि अगर मेरे पास जो रिंग है वो कंप्लीट रिंग ना होकर कैसी रिंग हो, एक हाफ रिंग हो। कैसी रिंग हो, एक हाफ रिंग। कुछ इस टाइप का केस हो मेरे पास कि रिंग ऐसे हो, ठीक है, ऐसे कुछ रिंग हो, यहाँ वायर नहीं है, ठीक है, ऐसा कुछ है, ठीक है, बोल भी सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ रिंग हो और ठीक है ऐसे कुछ है और इसमें करंट फ्लो कर रही है यूं करके। यहां पर Magnetic field कितना होगा ये फाइंड करना है। केस टू मान दो इसको, क्या बोल दो इसको, केस सेकंड बोल दो। इस पॉइंट पर, इसके सेंटर पर क्या करना है हमको, Magnetic field फाइंड करना है। एक चीज यहां पर आपको वायर भी दिख रहा होगा, दिख रहा है वायर आपको? आंसर हाँ जी दिख रहा है। कहाँ है वायर? ये रहा, दिस इज वायर, है या नहीं है वायर? आंसर है हाँ जी है। तो इस वायर के कारण, ये जो वायर है ना, ये वायर है, तो इस वायर के कारण यहाँ पर Magnetic field होगा नहीं होगा? आंसर है कुछ ना कुछ तो होगा। और इसका आंसर है कितना होगा, जीरो होगा। देखो समझो थोड़ा, कुछ ऐसा लिखा था ना मैं कल फॉर्मूला, किसी वायर के कारण Magnetic field, थोड़ा सा पीछे जा रहे हैं क्योंकि कल मैं बताना भूल गया मेरे ख्याल से ना, हाँ कल बताना भूल गया मैं, इसको बताना चाहिए था मेरे को क्योंकि टाइम हो गया था शायद वहाँ पर, जल्दीबाजी में भूल गया। तो ये मेरे पास कुछ वायर था कल, यूं करके एक स्ट्रेट वायर था और यहाँ से कुछ परपेंडिकुलर डिस्टेंस एस पर, ठीक है, ये मेरे पास क्या था एस, इस पॉइंट पर मुझे क्या निकालना था, Magnetic field फाइंड करना था। तो कुछ ऐसा केस था, this is theta one and this is theta two. तो इसके लिए जो Magnetic field बी निकल के आया था तो कितना निकल के आया था, that is mu zero I upon four pi S और इंटू कितना था मेरे पास sine theta two and plus कितना था साइन थीटा वन था, ठीक है, इस केस में प्लस था, ठीक, जब मेरे पास ऐसे बीच में मैंने परपेंडिकुलर डिस्टेंस एस ली थी, ओके। अब देखो अगर मैं ये बोलूं कि मेरा यहाँ पर Magnetic field कितना होगा, देखो इसके लिए एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, जब मैं यहाँ पर Magnetic field फाइंड करना चाहूँ या यहाँ Magnetic field, field फाइंड करना चाहूँ तो एस इक्वल टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। If S equal to zero then B will also zero, ठीक है, तब बी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ से देखेंगे, फॉर्मूले से देखेंगे, देखा गया कि बी कितना होता है, जीरो होता है। कहां पर, जब मैं कहां पर देखता हूं, इस एक्सेस पर देखता हूं, या बोलते हैं मैं इस पॉइंट पर, इस मेरे पास ये वायर है यूं करके, इसमें करंट फ्लो कर रही है ऐसे, और यहां पर अगर Magnetic field निकालने को बोले तो यहां Magnetic field बी कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। तो in the axis of wire magnetic field is always zero, हमेशा वायर के एक्सेस में जो Magnetic field होता है वो हमेशा कितना होता है, जीरो होता है। ये हमें क्या रखना है, याद रखना है, ठीक है। समझ में आई बात? अगर ये समझ में आई, अब इधर आते हैं, देखो यहाँ मेरे पास तीन चीजें हैं, ये, ये मेरे पास पी पॉइंट है, देखो इसे मैं सेगमेंट वन बोल दूं, इसे मैं सेगमेंट टू बोल दूं, और ये जो मेरे पास ये वाला है ये क्या है मेरे पास सेगमेंट थ्री है, जो क्या है मेरे पास एक सर्कल का आधा भाग है, है या नहीं है। अगर मैं इसके कारण इस पॉइंट पर Magnetic field निकालूं, इस वायर के कारण कितना होगा, जीरो होगा, और इस वायर के कारण यहाँ Magnetic field निकालूं तो वो भी कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, ये बात समझ में आ रही है आपको, आई होप समझ में आ रही होगी। अगर मैं इसके कारण Magnetic field निकालूं, किसके कारण, ये जो कर्व वाला पार्ट है ये क्या है मेरे पास हाफ सर्कल है, कंप्लीट सर्कल के कारण Magnetic field कितना था, इतना था। अगर मैं हाफ सर्कल के कारण Magnetic field निकालूंगा तो बी इक्वल टू सिंपल कितना हो जाएगा, उसका आधा, यानी one by two of mu zero I और अपॉन कितना आ जाएगा ये ट्वाइस ऑफ आर आ जाएगा, आएगा नहीं आएगा। तो this will be equal to simple mu zero I upon कितना आ गया ये फोर आर आ गया आंसर। तो बी इक्वल टू कितना आ गया mu zero I upon four pi R. अगर मैं डायरेक्शन की बात करूं यहां पर तो डायरेक्शन विल बी ये हो जाएगा, ऐसे करोगे तो कहां की ओर, अंदर की ओर, यानी इनसाइड। तो यहां पर डायरेक्शन कैसे हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी। तो यहां डायरेक्शन लिखना चाहोगे तो ऐसे आ जाएगा, ठीक, किधर बात। तो this is our answer. Okay, ये क्या होगा हमारा केस सेकंड हो गया। यहीं पर एक केस और लो, केस थर्ड बोलो, देखो केस थर्ड, केस थर्ड है कि मेरे पास अभी कुछ ऐसी सिचुएशन है, ये, ये क्या है मेरे पास एक, पहले मेरे पास सर्कल था यूं करके, ऐसा बोलो, ठीक है, एक ऐसे रिंग थी मेरे पास यूं करके, ओके, इसके मैंने सिंपल चार पार्ट कर दिए यूं करके और बाईं के मिटा दिए, मिट गए, ओके। अब मेरे पास ये चीज है, इसमें करंट फ्लो कर रही है यूं करके, और ये एंगल कितना है, ऑब्वियसली बात है दैट एंगल इज 90, ये एंगल कितना है 90 है। इस पॉइंट पी और मुझे क्या करना है, Magnetic field फाइंड करना है। अब देखो एक वायर ये है, एक वायर ये है, इन दोनों वायर के कारण इस पॉइंट में Magnetic field कितना होगा, जीरो होगा, होगा नहीं होगा, आंसर है हाँ जी होगा। तो इसके कारण कितना होगा, अब ये क्या बचा मेरे पास, देखो Magnetic field B equal to यहाँ पर कितना आ जाएगा, बी इक्वल, देखो टोटल सर्कल के कारण कितना होता है या टोटल रिंग के कारण कितना होता है, that will be equal to mu zero I upon four pi R होता, sorry mu zero I upon two R होता, होता नहीं होता, कितना होता mu zero I upon two R, जो अभी मैंने कैलकुलेट किया। अब ये क्या है, उसका वन फोर्थ पार्ट है, तो कितना हो जाएगा इसका, ये वन बाई फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास सिंपल बी इक्वल टू कितना निकल के आ गया, अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहोगे तो that will be equal to mu zero I upon कितना आ जाएगा eight R, and direction will be, देखो ऐसे करंट फ्लो कर रही है तो कहाँ की ओर हो गई है, बाहर की ओर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा इस तरीके से डॉट आ जाएगा, ओके, यानी बाहर की ओर। तो this is my magnetic field due to this part of ring, और जो क्या है उसका वन बाई फोर्थ पार्ट है, ओके। ना अगर मैं ये बोलूं केस केस फोर्थ ले लो कोई इस तरीके से। अभी अज्यूम करो कि यहाँ पर जो एंगल है वो अननोन है। इससे पहले तो एंगल क्या था मेरे पास, या तो 90 था या कितना था इस केस में 180 था। अगर मेरे पास एंगल 90 या फिर 180 ना हो, कुछ एक ऐसे आर्बिट्री एंगल हो, यानी ऐसा हो कुछ कि ये मेरे पास एक आर्क है, यानी किसी एक रिंग का पार्ट है और यहाँ पर कुछ एंगल इस तरीके से बन रहा है। Let us say this angle is theta, ये एंगल कितना है, थीटा है। मुझे पता नहीं ये एंगल की वैल्यू कितनी है, पर ये कितना है, थीटा है। अब मुझे क्या करना है, इसके कारण इस पॉइंट पी पर, यानी इस आर के कारण जिसमें आई करंट फ्लो कर रही है यूँ करके, इसके कारण यहाँ पर इस पॉइंट पर Magnetic field क्या करना है, फाइंड करना है। यानी इस पॉइंट पी पर क्या करना है, मेरे को Magnetic field फाइंड करना है। ऑब्वियसली बात है, इस वायर के कारण और इस वायर के कारण यहाँ Magnetic field कितना होगा, जीरो होगा, तो बचेगा मेरे पास सिर्फ ये वाला पार्ट बचेगा। अब मुझे ये देखना है कि ये जो पार्ट है, यानी जो आर्क है, वो उस पूरे सर्कल का कितना पार्ट है। पहले ये निकालना पड़ेगा ना, क्योंकि उससे क्या करते हैं हम इसको मल्टीप्लाई करते रहे, जितना पार्ट अगर वन बाई फोर्थ पार्ट है तो वन बाई फोर्थ से मल्टीप्लाई कर दिया, वन बाई टू पार्ट है तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टोटल रिंग के कारण जो Magnetic field होता है उसको। तो यहाँ मुझे क्या निकालना पड़ेगा कि अगर मेरे पास यहाँ पर थीटा एंगल है तो थीटा एंगल के लिए ये जो मेरे पास पार्ट है, ये जो आर्क है, वो पूरे रिंग का कितना पार्ट है। समझ में आ रही बात ये? ओके, देखो जब मैं किसकी बात करता हूं, अगर मैं यहां पर थीटा की बात करता हूं, थीटा रेडियन की बात करता हूं, then this theta radian will be equal to, hmm, या फिर ऐसे बोलूं कि अगर यहां पर बोलूं तो ये एंगल कितना है, 90 है, 90 यानी कितना है, पाई बाई टू है, है या नहीं है? फ्रॉम अबव, uh, कैलकुलेशन और from above case we know that कि दिस 90 डिग्री या फिर 90 रेडियन यानी pi by two radian is equal to कितना है, वन बाई फोर्थ पार्ट है। दिख रहा है आपको, है या नहीं है? वन बाई फोर्थ पार्ट है या नहीं है? आंसर है हाँ जी है। तो अगर मैं यहां से क्या निकालूं, एक रेडियन इक्वल टू निकालूं, तो एक रेडियन इक्वल टू कितना आ जाएगा, one by four into two by pi आ जाएगा, ठीक है, इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा सिंपल। ओके, तो यहां से मेरे पास वन रेडियन इज इक्वल टू कितना आ गया, ये टू से ये दो बार कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन टू पाई आ गया। ओके, तो एक रेडियन इक्वल टू कितना आ जाएगा, one upon two pi part आ जाएगा। ओके, तो यहां पर कितना रेडियन एंगल है, थीटा रेडियन एंगल है, तो angle must be in radian. तो अगर मैं थीटा रेडियन की बात करूं, then this in theta radian, तो this will be equal to theta by two pi part हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थीटा बाई टू पाई हो जाएगा। ठीक, क्लियर बात? ओके, तो जब भी मेरे को थीटा एंगल दिया होगा, यहां पर थीटा एंगल दिया होगा, इसका मतलब ये जो मेरे पास आर्क है वो क्या है, उस रिंग का theta by two pi part है। तो इसके कारण, इस आर्क के कारण यहां पर जो Magnetic field बी निकल के आएगा, तो that will be equal to कितना हो जाएगा ये, mu zero I upon टू आर और इंटू कितना आ जाएगा ये थीटा अपॉन टू पाई आ जाएगा। This is again very very important formula. ये क्या है, अगेन से एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। डायरेक्शन कैसे निकालोगे? Direction we will calculate by the help of our right hand rule. किससे निकालेंगे? राइट हैंड थंब रूल से निकाल देंगे। तो again this is very very important formula and you have to remember it. इसमें क्या कर दो, इसका ट्रिपल स्टार लगा दो कि कभी-कभी हो सकता है एंगल दिया हो सकता है। तो अज्यूम कर लो कि ये मेरे पास इस तरीके से एक वो है and this angle is 60 degree. कितना डिग्री है ये? 60 डिग्री है। 60 डिग्री करने का मतलब क्या होता है? पाई बाई थ्री रेडियन। और इसमें इस तरीके से करंट फ्लो कर रही है। तो अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर Magnetic field फाइंड करना है, इस पॉइंट पर Magnetic field फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करोगे? तो सिंपल रख दो फिर यहाँ पर थीटा की जगह कितना रख दोगे? <laughs> पाई बाई थ्री रख दोगे, ठीक है। थीटा की जगह कितना रख दोगे? पाई बाई थ्री। तो बी इक्वल टू कितना आ गया? म्यू जीरो आई अपॉन कितना आया ये? टू आर आया and into that is pi by three into कितना आ गया? टू पाई आ गया। पाई से पाई कैंसिल और छह दूना बारह हो जाएगा ये। तो this will be equal to mu zero I upon छह दूना बारह आर आ गया, ठीक है। अगर डायरेक्शन की बात करूंगा तो डायरेक्शन विल बी आउटसाइड, यानी कैसे हो जाएगा ये, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। किधर बात, तो this is our answer. Now अब देखो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, ग्रिफिथ ने एक बहुत खूबसूरत सा क्वेश्चन दे रखा है, उसे कर लेते हैं। सर 5.9 है या 5.8 है, तो कुछ ऐसा क्वेश्चन है ग्रिफिथ का। क्वेश्चन लिखो यहाँ पर कि मेरे पास कुछ ऐसे है, एक आर्क ये है और एक आर्क ये है, दो आर्क हैं यूं करके, ठीक है। और यहाँ कहीं ये क्या है, सेंटर है, ठीक। इसके अबाउट ये दो आर्क हैं, ठीक। नाउ ये मिला हुआ है यूं करके और यहाँ पर ये मिला हुआ है। यहाँ ऐसे करंट यूं जा रही है, फिर यहाँ से यूं गई, फिर यहाँ से यूं गई, फिर यहाँ से यूं गई, फिर यहाँ से ऐसे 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 करंट फ्लो कर रही है और I current flow कर रही है। इस सब जगह आई कर रही है, मैं करंट की वैल्यू लिख ही नहीं रहा हूँ, करंट आई वैल्यू मतलब <laughs> आई फ्लो कर रही है। ये पॉइंट पी है, इस पी पॉइंट पर क्या करना है मेरे को, Magnetic field फाइंड करना है इस पर्टिकुलर अरेंजमेंट के कारण। अब देखो यहाँ पर दो वायर है, एक वायर ये है, एक वायर ये है, एक वायर ये है, वैसे चार वायर हैं, दो आर्क हैं और दो वायर हैं। अब इन दो वायर के कारण, इसके कारण और इसके कारण यहाँ Magnetic field कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि ये कहाँ है, इसके एक्सेस पर है। तो इसके कारण Magnetic field जीरो होगा और इसके कारण Magnetic field जीरो होगा। तो बचा कितने, किसके कारण, इसके कारण और इसके कारण। तो यहाँ बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, simple B equal to B vector की बात करूं, अगर मैं इसके कारण इसके कारण लेगा तो मुझे क्या चाहिए, यहाँ से यहाँ तक का सेपरेशन चाहिए। तो let us से दिस सेपरेशन माना इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, ए है, और जो बाहर वाला है उसकी रेडियस कितनी बोल दी मैंने, बी बोल दी। तो इसके लिए क्या हो जाएगा मेरे पास, that will be equal to mu zero I upon twice of A, ऐसा हो जाएगा। और अज्यूम किया कि दिस एंगल इज थीटा, या फिर थीटा बोल दें तो थीटा ही बोल दो फिर, ठीक है। अब थीटा के जो कुछ ले लेना आप, ठीक है, वो आपकी मर्जी है। दिस एंगल इज थीटा, ये एंगल कितना है मेरा, थीटा है। तो इन इंटू कितना आ गया ये, थीटा अपॉन कितना आ जाएगा, टू पाई आ जाएगा। एंड और कहाँ की ओर होगा, देखो उधर की ओर जा रहा है, यानी कहाँ की ओर, ऊपर की ओर। तो this will be something like this. And फिर प्लस कितना आ जाएगा ये, अब बाहर वाले कारण तो म्यू जीरो आई अपॉन कितना आ गया ये, ट्वाइस ऑफ बी आ गया, और इंटू कितना आ गया, थीटा अपॉन टू पाई आ गया। अब यहाँ किसके कारण होगा, यहाँ नीचे की ओर हो जाएगा, यूं करके लगाओ यहाँ पर राइट हैंड होगा तो कहाँ की ओर, नीचे की ओर, तो ये कितना क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। दोनों क्या होंगे, माइनस होंगे, ये ऊपर की ओर है प्लस आ जाएगा, ये नीचे की ओर है क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो कर दो फिर माइनस को, क्या दिक्कत है इसमें। तो यहाँ से मेरे पास b इक्वल टू, देखो दोनों ओर से कुछ चीज़ें कॉमन है, that is mu zero I theta upon two pi, तो टू टू फोर हो गया ना, तो फोर पाई बाहर आ गया, और अंदर कितना बच गया ये वन ओवर ए, और माइनस कितना आ गया one over A and minus का वन अपॉन बी आ गया। ना कहाँ की ओर होगा, ऊपर की ओर होगा या फिर नीचे की ओर होगा। देखो बड़ा कौन सा है इसमें, ये वाला बड़ा है, क्योंकि ए छोटा है तो ये चीज क्या होगी, बड़ी होगी, तो कहाँ की ओर होगा ये, ऊपर की ओर होगा। नेट कहाँ की ओर आएगा, ऊपर की ओर होगा, ठीक, किधर है बात। तो दिस इज our answer, ये क्या निकल गया, आंसर निकल गया। एक्चुअल में किताब में क्या दे रखा है, the angle between these two are 90 दे रखा है उसने, ठीक है। तो 90 दिया तो वहां पर क्या कर दोगे, थीटा की जगह पाई बाई टू पुट कर दो, वो आपका आंसर हो जाएगा। ओके नाउ अब एक बार टाइम देखते हैं, टाइम बचा है तो और क्वेश्चन करते हैं इसमें, ठीक। टाइम हो गया है कितना, 42 मिनट्स, तो यार क्वेश्चन कर ही लेते हैं इसमें। देखो क्वेश्चन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, that is electric field at the centre of polygon. चलो यार अगले में करेंगे इसको, उसमें टाइम लगेगा, उसमें बहुत सारे केसेस हैं, ठीक है। अगले में करेंगे और भी बहुत सारे तीन चार क्वेश्चन करेंगे, कहाँ से, ग्रिफिथ से, क्योंकि इसमें टाइम लगेगा ना कि मेरे पास क्या होगा, एक स्क्वायर होगा यूं करके, इसके सेंटर पर Magnetic field कितना होगा, एक क्या होगा मेरे पास पेंटागन होगा यूं करके, रेगुलर की बात हो रही है, ठीक है, यूं करके इसके सेंटर में Magnetic field कितना होगा, एक मेरे पास हेक्सागन होगा, इसके सेंटर में Magnetic field कितना होगा, एक मेरे पास ऐसा होगा जिसमें एन साइड होंगी, एक ऐसा पॉलीगन होगा जिसमें कितनी साइड होंगी, total number of N side होंगी, उसके लिए Magnetic field कितना होगा। ओके, अगर मेरे पास एक ऐसा पॉलीगन हो जिसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ साइड हो, ध्यान सुनना बात को, कि मेरे पास एक ऐसा पॉलीगन है जिसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ साइड है, उसको हम क्या बोलते हैं, वो अप्रोक्सीमेटली सर्कल की तरह बिहेव करता है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या, क्या करेंगे कल डिस्कस करेंगे। एक क्वेश्चन और डिस्कस करेंगे, आप करके लाना एक बार ट्राई करना कि मेरे पास ये क्या है, एक हाफ सर्कल है और एक वायर ऐसे है, एक वायर ऐसे है, और ये क्या है इसका सेंटर है, और ये क्या है इसकी रेडियस है आर है, ये ऐसे करंट जा रही है, फिर यहाँ से ऐसे करंट जा रही है, आई करंट जा रही है, इसके सेंटर पर यहाँ पर हमको क्या निकालना है, इस पॉइंट पर Magnetic field निकालना है, निकालना, ठीक है। उस तरीके से हम्म, हाँ इतना ही है, ठीक है। ये देखना आप, ये करके लाना। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था। और आपको जो फॉर्मूला याद करना है वो कौन सा याद करना है, जो सर्कल के कारण किसी एक पॉइंट जेड पर उसके एक्सेस उसके सेंटर से जेड हाइट पर जो Magnetic field होता है कितना होता है वो आपको याद रखना है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए लेक्चर के साथ। हाँ, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, वही क्या है, पारितोषिक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।